नमस्कार दोस्तों मैं हूँ भारती फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चेनल मशीनवाला.डोट कोम पर दोस्तों हमेशा की तरह फिर आज आपके लिए बहुत ही अच्छा उद्योग लेकर आई हूँ जैसे कि दोस्ता आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह जो आपको मशीन दिखाए दे रहे हैं मिट्टी की इट बनाने की मशीन है दोस्तों इस उद्योग को कोई भी आसानी से कर सकता है अंपड महीला पुरूष बुजूर को कोई भी कर सकता है इसमें किसी ट्रेंड बंदे की आशकता नहीं होती है अगर आप पास से दस दि आप दिखाए दे रहे हैं मिट्टी की इट बनाने की मशीन है हम आपको इसका पूरा प्रोसेस बताएंगे कि किस तरीके से मिट्टी की इट बन करके तयार होती है दोस्तों इसमें जो मिट्टी डलती है दोमेट मिट्टी चिकनी मिट्टी डलती है हम इसका पूरा प्रोसे प्रूमेंस प्रूमेंट लगी किसा देखने, बिर्ग रिंटेंस, आधाने, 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 इसक्वाने झाल झाल अग़ में ये खेत ताग्ड कि अजर अाल जया झाए झाल रवे खेता है ये कुछ लगार के WILLEZ से आगता हमाँ पुिल से एखिए दिए डिशो chirping ऑले उत खि буквे से को कर दो जाए खो भाते है ISK हो दो न्मक्रोंसा है झाल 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 इस प्रकार से आपकी मिट्टे के इट बन करके तयार होगी प्रकार यहे इस प्रकार से इसमें इसमें रेट लगानी होती है थोड़ी थोड़ी इसके बाद इटे जो बन करके एक दम पिनिशिंग से तयार होती है जोस्तों कोई भी हार्ट प्रोसेस या हार्ट ट्रेनिंग नहीं है अगर कोई भी 10 से 15 दिन इसमें कार्य करता है तो आसानी से ट्रेंट हो जाता है कोई भी अंट्रेट परसन इसमें वर्क कर सकता है माहिलाएं, बुजुर्ग, पुरूष, कोई भी आसनिसे से कड़ सकता है दोस्तों अगर हम इसमें लेबर की बात करें तो इसमें स्रिफ चार लेबर लगा ही जाती है जैसरे कि दोस्तों आप देख रहे हैं इस प्रका сторон से इट बंद करके तयार होती है आप खुद देख रहे है कि कितनी फिनिशिंग से इट बंद करके तयार हो रही है इसके बाद हमेसे सुखाना होता है दोस्तों कोई भी हाड प्रोसेज या हाड ट्रेनिंग नहीं है कोई भी से असानी से कर सकता है देखिए दोस्तों ये प्रिक्स है इट है मिट्टी कीट कितनी फिनिशिंग से बन करके तयार हो रही है इसकी फिनिशिंग आप खुद देख सकते हैं दोस्तों मेशीन को चलाना भी बहुत असान है दोस्तों हमें जो मिट्टी लेनी होती है वो चिकनी मिट्टी लेनी होती है जिससे जो मिट्टी की फिनिशिंग आती है वो काफी अच्छी आती है चिकनी मिट्टी होती है उसके लावा हमें इसमें थोड़ा थोड़ा रेट डालना होता है थोड़ी थोड़ी हमें इसमें रेट डाल भी होती है इससे क्या होता है कि इड जो बनती है वो चिपके न और आपके एकदम फिनेशिंग से बन करके बहार निकले दोस्ते जो होपर दिया गया है इसके इंदर आपको मिट्टी है वो डालनी होती है करे लोड़ी दिया लोड़ी है जैसे पृटी है लोड़ी एलो लड़ी है इस एक लोड़ी यहा होती है कर दोड़ी है कर दोड़ी है पिस पर दो STEVEN बाईब बाईब झाल झाल जैसे हैं कि दोस्तों अभी आपने पूरा प्रोसेस देखा कि किस प्रकार से ब्रिक्स बन करके तैयार होती है दोस्तों इसमें कोई भी आसनी से कड़ सकता है इसमें कोई भी ट्रेंड पिर्शन के आशुत्ता नहीं अगर आप पांस से दस दिन भी अगर वर्क करते हैं तो आटमेटिक आप ट्रेंड हो जाते हैं अनपड महीले बच्चे बुद्यूर को पुरुष कोई भी आसनी से कड़ सकता है अगर आप ये उद्ध्यू करना चाते हैं या किसी प्रकार का उद्ध्यू करना चाते हैं चोटे उद्ध्यूर क से लेकर बड़े सबभी प्रकार की यहाँ पर आपको मशीने देखने को मिल जाएगी डिस्पले डिस्क्षा हमारे कॉंटेक्ट नमबर दिये गए हैं सुबह 9 बज़े से लेकर शाम को 6 बज़े तक आप कॉल करके मशीन की पूरी जानकरी ले सकते हैं वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्के शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी अगली आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक कोचे धन्यवाद